नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? Baatein Gazab Ki में आपका स्वागत है। दोस्तों, कुदरत ने जानवरों को अपने शिकारियों से बचने के लिए कई सारी शक्तियां दी हैं। किसी जानवर के पास बहुत तेजी से भागने की शक्ति होती है तो किसी के पास रंग बदलने की। लेकिन एक शक्ति ऐसी भी है जिसके बारे में बातें जरा कम होती है। ये शक्ति है बदबू की। दूसरे शब्दों में कहें तो दुर्गंध की। इस दुनिया में कुछ ऐसे जानवर भी पाए जाते हैं जिनके पास दुर्गंध की शक्ति है। जी हाँ दोस्तों, हमारी धरती पर कुछ बहुत बदबूदार जानवर भी रहते हैं और आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ जानवरों से मिलाने जा रहे हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि वे जानवर कौन से हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप मेरे साथ इस वीडियो के आखिर तक बने रहें और अगर वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये चैनल नया है और हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो जल्दी से उस लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और घंटी बजा दीजिए। Number ten, Millipede. जब मिलीपीड्स को लगता है कि वे खतरे में हैं तो वे अपने शरीर को स्पाइरल के आकार में कर्ल कर लेते हैं। इसके साथ ही वे एक बुरी तरह से महकने वाला लिक्विड भी रिलीज करते हैं। इस बदबूदार लिक्विड की मदद से वे अपने शिकारियों को अपने से दूर रखने की कोशिश करते हैं। कुछ मिलीपीड्स हाइड्रोजन साइनाइड भी सिक्रीट करते हैं। हाइड्रोजन साइनाइड एक अत्यधिक जहरीला केमिकल है। एक Millipede के पास इतनी मात्रा में हाइड्रोजन साइनाइड होता है जो छह चूहों को मारने के लिए पर्याप्त है। Number nine, hoatzin. इस पक्षी का नाम है hoatzin. इसे Stink Bird भी कहा जाता है। Stink Bird का मतलब होता है बदबूदार पक्षी। ये पक्षी साउथ अमेरिका के अमेज़न और ओरिनोको डेल्टा में पाया जाता है। Stink Bird को इसका ये नाम मिला है इसके डाइजेस्टिव सिस्टम की वजह से। ये इस दुनिया का अकेला ऐसा पक्षी है जो अपने पूरे जीवन काल में सिर्फ पत्तियां खाता है। खाई गई पत्तियों का इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में बैक्टीरियल फर्मेंटेशन होता है। इस पूरी प्रक्रिया के फलस्वरूप एक बहुत ही असहनीय सी खाद जैसी गंध पैदा होती है। Number eight, striped polecat. इस जानवर का नाम है striped polecat. Striped polecat जानवरों की वीजल फैमिली के मेंबर होते हैं। ये दिखने में skunk नामक जानवर जैसे दिखाई देते हैं। ये शिकारियों से खुद को बचाने के लिए अपने शरीर से निकलने वाले एक दुर्गंध युक्त स्प्रे का प्रयोग करते हैं। ये ऐसा करने में माहिर होते हैं। कुछ जानकारों का मानना है कि इसके द्वारा रिलीज किए गए स्प्रे को आधा मील दूर तक भी सूंघा जा सकता है। Number seven, टैमेंडुआ। इस जानवर का नाम है टैमेंडुआ। इसे Lesser Anteater भी कहा जाता है। इस जानवर को हमारी दुनिया के सबसे ज्यादा बदबूदार जानवरों में से एक माना जाता है। शिकारी से खतरा होने पर यह अपने दो पैरों पर खड़ा होकर एक बहुत दुर्गंध युक्त पदार्थ स्प्रे करता है। उस पदार्थ की गंध इतनी तीखी होती है जिसकी वजह से इसका शिकारी विचलित हो जाता है और इसके पास आने की कोशिश नहीं करता है। टैमेंडुआ को 50 मीटर्स की दूरी से सूंघा जा सकता है। इस जानवर की दुर्गंध skunk से चार से सात गुना ज्यादा स्ट्रांग होती है। Number six, Tasmanian devil. ये जानवर सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के आइलैंड स्टेट ऑफ टस्मानिया में पाया जाता है। ये जीव तनाव में होने पर एक बहुत शक्तिशाली गंध छोड़ सकते हैं।
इससे उन्हें अपने आसपास के माहौल की रक्षा करने में मदद मिलती है। लेकिन जब ये शांत होते हैं तब ये बिल्कुल भी बदबूदार नहीं होते हैं। Number five, musk ox. Musk ox एक प्रकार का बैल है। ये आर्कटिक के इलाकों में पाए जाते हैं। इसके सिर पर सींग होते हैं और इसके शरीर पर बहुत सारा फर होता है। ये जानवर अपने यूरिन से एक बहुत बदबूदार और smelly मस्क पैदा करता है। यह मस्क केवल पुरुषों द्वारा ही बनाया जाता है और रिप्रोडक्शन के मौसम के दौरान उनके क्षेत्र को चिन्हित करने के लिए उपयोग किया जाता है। जब ये अपने इलाके को मार्क करते हैं तो बहुत सारा यूरिन उनके पेट के आसपास उनके बालों में उलझ जाता है, जिससे उन्हें अपनी विशिष्ट गंध मिलती है। Number four, stink bug. इस कीड़े का नाम stink bug इसलिए है क्योंकि ये बहुत ज्यादा बदबूदार होता है। ये कीड़ा चाइना, कोरिया, जापान और ताइवान का मूल निवासी है, लेकिन आज के समय में ये अमेरिका में भी पाया जाता है। जब ये डर की स्थिति महसूस करते हैं तो इनके पेट में मौजूद ग्रंथियों में एक बहुत अप्रिय गंध वाला रसायन पैदा होता है, जिसे ये स्प्रे कर सकते हैं और जो कि बहुत ज्यादा बदबूदार होता है। कुछ प्रजातियां तो वास्तव में कई इंच तक इस रसायन को स्प्रे कर सकती है। Number three, wolverine. इस जानवर का नाम है wolverine. ये भी जानवरों की वीजल फैमिली का मेंबर है। ये शर्मीले किस्म के जानवर होते हैं जो इंसानों को कभी-कभी ही देखने को मिलते हैं। इनके शरीर में ग्रंथियां होती है जिनसे ये लिक्विड रिलीज करते हैं, जिसका उपयोग वे अपने क्षेत्र को चिन्हित करने के लिए करते हैं। इस लिक्विड से बहुत तीखी और असहनीय बदबू आती है। wolverine खाना खाने के बाद अपने बचे हुए भोजन को भी स्प्रे करता है और उसे दफना देता है ताकि वो इसे बाद में खा सके। यह स्प्रे न केवल उन्हें अपना खाना खोजने में मदद करता है, बल्कि यह दूसरे जानवरों को भी इसे खाने से रोकता है। Number two, bombardire beetle. इस कीड़े के पास अपनी रक्षा करने के लिए एक अनोखा डिफेंस मैकेनिज्म होता है। जब कोई इन्हें परेशान करता है तो इनके पेट के सिरे से एक गर्म और विषैला केमिकल स्प्रे निकलता है। bombardire beetle अपने शरीर में दो अलग-अलग केमिकल्स को जमा करता है। ये केमिकल्स होते हैं हाइड्रोक्विनॉन और हाइड्रोजन पेरोक्साइड। जब भी इसे खतरा महसूस होता है तो इसका शरीर इन दोनों केमिकल्स को कुछ स्पेशल एंजाइम्स के साथ में मिला देता है। इस रिएक्शन की वजह से एक बहुत बदबूदार लिक्विड बनता है जिसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। bombardire beetle अपने शरीर की लंबाई की चार गुना दूरी तक इस लिक्विड का छिड़काव करने में सक्षम है। ये लिक्विड छोटे कीड़े और छोटे जीवों के लिए घातक और मानव त्वचा के लिए दर्दनाक साबित हो सकता है। Number one, skunk. ये जानवर बहुत ज्यादा फुर्तीला नहीं है, इसीलिए ये अपने शिकारियों से भागने की कोशिश नहीं करता है। इसके बजाय अपनी सुरक्षा के लिए ये अपने बदबूदार और बासी स्प्रे पर भरोसा करते हैं। इस स्प्रे में बहुत तीखे सल्फ्यूरिक केमिकल्स का मिक्सचर होता है, जिसे ये तीन मीटर दूर तक सटीक रूप से स्प्रे कर सकते हैं और इसकी दुर्गंध एक मील दूर तक पहुंच सकती है। अपने स्प्रे की शक्ति के बावजूद ये आमतौर पर इसका उपयोग करना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि इनके शरीर में इस केमिकल की मात्रा बहुत कम होती है। ये केमिकल सिर्फ पाँच या आठ स्प्रे के लिए पर्याप्त होता है और इसे फिर से बनाने में लगभग एक सप्ताह का समय लग जाता है।
तो दोस्तों, ये थे दुनिया के सबसे बदबूदार जानवर। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया के सबसे आलसी जानवर कौन से हैं? अगर आप इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं या फिर आप हमारी वीडियो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिसे जानकर, सीखकर आप अपने दोस्तों को इम्प्रेस कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले कमेंट्स में हमें बताएं कि आपके हिसाब से इस दुनिया की सबसे बदबूदार चीज कौन सी है। साथ ही इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे साथ बने रहने का शुक्रिया।